साबूदाने को इस तरीके से उबलते हुए पानी के अंदर भला कौन डालता है, लेकिन ये प्रक्रिया मेरे घर में शुरू हो चुका है। आखिरकार साबूदाने को उबलते हुए पानी के अंदर क्यों डाला जा रहा है, चलिए मैं आपको पूरा प्रक्रिया समझा देता हूँ। और ख़ासकर ये रेसिपी आपके घर के बच्चों को बेहद ही पसंद आने वाला है। जब भी आपके घर में चले शादी का माहौल तो इस रेसिपी को बना लेना। उसके लिए आपको पानी ले लेना है, एक से डेढ़ गिलास पानी। इसके अंदर आपको डाल देना है मिर्च पाउडर, काली मिर्च पाउडर और साथ में आपको नमक डाल देना है। लेकिन उसके बाद आपको क्या करना है, इसके अंदर काली लौंजी और जवाइन डाल देना है और पानी के अंदर बढ़िया सा एक उबाल दिला देना है। अब मैं आपको बता दूं ये बनकर क्या तैयार होने वाला है, लेकिन उससे पहले मैं आपको पूरा प्रक्रिया समझा दूंगा ये बनकर किस तरीके से तैयार होगा। तभी आप अपने आप को रोक नहीं पाओगे और इस रेसिपी को आप बार-बार बनाकर ज़रूर खाओगे। लेकिन उससे पहले इन सारे मटेरियल के अंदर एक बढ़िया सा उबाल दिला देना है जो कि बढ़िया तरीके से तैयार हो जाए। लेकिन दोस्तों ये एक दिन में बनकर तैयार होने वाले नहीं है, आपको करीबन दो दिन लगेंगे इस रेसिपी को बनाने के लिए। और किस तरीके से तैयार होगा, वो कौन सी रेसिपी है जो दो दिन में बनकर तैयार होती है, ये भी आपका जानना बहुत ज़रूरी है। अब देखिए पानी के अंदर उबाल आ चुका है, इसके अंदर आपको क्या करना है, साबुत दाने डाल देना है। लेकिन उससे पहले आपके एरिया में इसको किस नाम से जाना जाता है साबूदाने को, ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और ये देखिए साबूदाने को उबलते हुए पानी के अंदर जब हमने डाला तो पानी का जो उबाल था वो कम हो गया और इसको हम अच्छी तरीके से मिलाना शुरू कर देंगे। लेकिन साबूदाने को मिलाने के बाद आपको क्या करना है, इसके अंदर जो आप जलेबी के अंदर कलर डालते हैं ना, वो कलर आप इसके अंदर डाल दीजिए, जिससे एक बढ़िया कलर आ सके और देखने खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट हो। तो इसीलिए हमने इसके अंदर जलेबी वाला कलर डाल दिया और उसके बाद मिलाएंगे। बिल्कुल थोड़ा सा आपको डालना है। अब देखिए इसके अंदर बढ़िया कलर आ चुका है, देखने में बढ़िया लग रहा है। उसके बाद देखिए दोस्तों इस तरीके से आपको गाढ़ा तैयार कर लेना है।
और इस
इस रेसिपी को बनाने में भी बहुत आपको मज़ा आने वाला है। उसके बाद आपको क्या करना है, पिन्नी ले लेना है इस तरीके से, और उस पिन्नी के ऊपर आपको क्या करना है, तेल अप्लाई कर देना है। पतली पिन्नी होनी चाहिए। तेल अप्लाई इसलिए कर रहे हैं दोस्तों ये चिपके ना मटेरियल के साथ। अब देखिए दोस्तों इस तरीके से आपको मटेरियल रख देना है और इस तरीके से आपको फैला लेना है। अब साबूदाना भी अच्छी तरीके से, बढ़िया तरीके से तैयार हो चुका है। देखिए इसके अंदर फुली फुली सी नज़र आ रही है और इसको इसी तरीके से आपको बढ़िया तरीके से तैयार कर लेना है और इसको सुखा लेना है धूप के पास। धूप में ये अच्छे तरीके से तैयार हो जाएगी दोस्तों, इसको घर में मत रखिएगा और धूप में इसको तैयार कर लेना है। करीबन आप कड़क धूप में रखिए, दो दिनों तक हमने धूप में रखा। इस तरीके से आपको अप्लाई कर देना है। अभी आप देखना दोस्तों इतना बढ़िया तैयार होगा जो कि आप सोचोगे इस तरीके से रेसिपी क्या बनाई जा सकती है साबूदाने से। अब देखिए दोस्तों इस तरीके से आपको अप्लाई कर देना है। अब कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। अब हम इसको धूप के अंदर सुखा लेंगे। देखिए जैसे जैसे ये सूख कर तैयार होगा उतना ही बढ़िया रेसिपी बनकर तैयार होगा। और जैसे ये सूख गया पीनी के ऊपर दोस्तों हमने क्या किया, प्लेट के अंदर इसको निकाल लिया। अभी देखिए थोड़ा सा ढीला है, अभी देखिए इसको हमने टाइट कर दिया, ये देखिए धूप में सुखाकर कितना बढ़िया तरीके से टाइट हो चुका है। अभी मैं इसको तोड़ के दिखाऊं किस तरीके से ये बढ़िया तरीके से तैयार हुआ है। अब आप सोच रहे हो कि साबूदाना तो जितना फूला था फिर उससे ज़्यादा सुकड़ गया है। नहीं नहीं, ये सुकड़ा नहीं है दोस्तों, अभी देखना कितना बढ़िया तरीके से तैयार होगा। अब मैं इसको तोड़ के दिखा देता हूँ आपको, देखिए किस तरीके से टूट कर तैयार होगा। देखिए कितना कड़क हो चुका है ये। उसके बाद आपको क्या करना है, तेल ले लीजिए। तेल जैसे ही आपका गर्म हो तब आपको क्या कीजिए, आप इसे फ्राई करके तैयार कर लीजिए। देखिए जब आप इसे फ्राई करोगे ना, देखना कितना फूला फूला सा तैयार होगा। अब बताइए आपके घर के बच्चों को ये पसंद आएगा या फिर नहीं आएगा, क्योंकि दोस्तों घर पर आप इससे साबूदाने से इतना बढ़िया रेसिपी बनाकर तैयार कर सकते हैं, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होगा और अनलिमिटेड बना सकते हैं इसको। और झटपट आप मिनटों में इसे तैयार कर लोगे और आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा भी आने वाला है इस रेसिपी को बनाने के बाद। क्योंकि दोस्तों जब हम घर पे बना रहे थे तो बहुत ही ज़्यादा हंसी भी आ रही थी, लेकिन हमने बनाकर भी बढ़िया तरीके से इसको तैयार कर लिया। तो दोस्तों आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो आप अपने तरफ से लाइक ज़रूर करना। अपना कीमती समय देने के लिए thank you so much दोस्तों। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई चटपटी रेसिपी के साथ। उसके लिए चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर फॉलो कर लेना।